So hi guys welcome back to channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Thor edition M I setup के बारे में। एंड कुछ टाइम पहले मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट भी अपलोड करी थी इस सेटअप को लेकर। एंड वहां पे मैंने जो वॉलपेपर यूज किया था उसको मैंने चेंज कर दिया। एंड यहाँ पे मैंने एक इंटरेस्टिंग वॉलपेपर यूज कर लिया, क्योंकि उस वॉलपेपर से क्रिएटिव वॉलपेपर मुझे ये वाला लगा। एंड यहाँ पे आपको थ्री डी ब्लू लाइट्स का भी इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आती है तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार विजिट किया तो यार सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि आप ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिस ना कर पाओ। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस सेटअप के कुछ फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे मैंने देखो सबसे पहले होम स्क्रीन में एक डिफरेंट टाइप का वॉलपेपर यूज कर रखा है। एंड ये क्लॉक विजिट भी मैंने यहाँ पे डिफरेंट टाइप की यूज कर रखी है। एंड इस वॉलपेपर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही इस थीम के आइकन्स की बात करें तो आइकन्स भी यार कंप्लीट चेंज हो जाता है। एंड यहाँ पे आपको ब्लैक एंड रेड कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। एंड सिस्टम आइकन्स एंड जो थर्ड पार्टी ऐप्स होते हैं यार वो कंप्लीट चेंज हो जाता है। एंड लुक आपको काफी कमाल का देखने को मिल जाता है। साथ ही अब बात करें इस सेटअप के कंट्रोल सेंटर के बारे में, तो ये भी कंप्लीट चेंज हो जाता है। यहाँ पे आपको टॉप में डिफरेंट टाइप का थोर वाला वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। बट यहाँ पे आपको जो टोंगल्स देखने को मिलते हैं उनमें यार ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता। बट आपके स्मार्टफोन में एम आई का ट्वेल्व वर्जन होगा तो वो कंप्लीट चेंज हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको लुक काफी कमाल का देखने को मिलेगा। साथ ही नोटिफिकेशन पैनल की बात करें उसमें आपको ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। बट आपको यहाँ पे जो टॉप में नेटवर्क्स बार देखने को मिलता है वो कंप्लीट चेंज हो जाता है। एंड बैटरी परसेंटेज भी आपको यहाँ पे यूनिक देखने को मिलती है। एंड आप ट्राई कर सकते हो। एंड इस सेटअप को आपको कंप्लीट डार्क मोड में इनेबल करना है। साथ ही सेटिंग वाई की बात करें तो सेटिंग वाई भी आपको कंप्लीट चेंज हो जाएगी। एंड यहाँ पे भी आपको टॉप में डिफरेंट टाइप का थोर वाला वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा, जो कि इस सेटिंग वाई को यार कंप्लीट चेंज कर देता है। एंड यहाँ पे आपको फॉन्ट व्हाइट कलर की देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे जो आपको आइकन्स देखने को मिलते हैं यार वो भी काफी कमाल के देखने को मिल जाता है। साथ ही अबाउट फोन में भी आपको टॉप में डिफरेंट टाइप का वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। इस सेटअप के वॉल्यूम बार की बात करें तो वॉल्यूम बार में आपको ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पे नॉर्मल सा व्यू देखने को मिल जाएगा। बट इस सेटअप का डायलर व्यू यार कंप्लीट चेंज देखने को मिल जाएगा। एंड ये वाला वॉलपेपर आप जो भी सिस्टम वाली एप्लीकेशन यूज करोगे वहां पे आपको शो होगा। एंड कंप्लीट आपके सामने डिजाइन भी चेंज देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे डायलर यूआई में आपको रेड एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। एंड फॉन्ट भी यार आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप की देखने को मिल जाती है। साथ ही यहाँ पे आपको जो डायलर यूआई में कीपैड देखने को मिलती है वहां पे आपको दो डिफरेंट टाइप की विजिट्स देखने को मिल जाती है। एंड कंप्लीट आपके सामने यूआई चेंज देखने को मिलती है। बट आपके स्मार्टफोन में एम आई का फोन डायलर इंस्टॉल होगा तो ही चेंज होगा, गूगल डायलर को ये सपोर्ट नहीं करता। एंड वॉलपेपर देख सकते हो यार काफी कमाल का देखने को मिल जाता है। एंड आगे बात करें इस थीम के लॉक स्क्रीन के बारे में तो ये भी यार काफी कमाल की देखने को मिल जाती है। एंड इसको कस्टमाइज करने के लिए मैंने यहाँ पे एक डिफरेंट टाइप की थीम यूज कर रखी है। यहाँ पे आपको कैलेंडर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड क्लॉक विजिट भी यार इस कलर के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज हो जाती है। एंड यहाँ पे आपको थ्री डी लाइट्स का इफेक्ट देखने को मिल जाता है।
एंड शेडो भी यार आपको डिफरेंट टाइप की देखने को मिल जाती है। साथ ही यहाँ पे आपको म्यूजिक प्लेयर डिफरेंट टाइप का देखने को मिल जाता है एंड कंप्लीट आपके सामने यूआई भी चेंज देखने को मिल जाती है। तो अब बारी आती है इस सेटअप को आपको क्रिएट कैसे करना है। तो इस सेटअप को क्रिएट करने के लिए आपको तीन themes का यूज करना पड़ेगा एंड यहाँ पे एक वॉलपेपर यूज कर रखा है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको जो थीम डाउनलोड करनी है उसका नाम आपको देखने को मिल जाता है थोर वी थर्टीन के नाम से। एंड इसको कस्टमाइज करने के लिए आपको बेसिकली कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है एंड इस वाली थीम को आपको home screen, icons and system के लिए अप्लाई करना है एंड यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन से इसका टिक हटा देना है एंड पहले आपको डार्क मोड इनेबल करना है, उसके बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करनी है एंड अप्लाई करना है। एंड यहाँ पे आपको थोर वी थर्टीन के नाम से ये वाली थीम देखने को मिल जाती है। साथ ही सेकंड वाली थीम जो आपको डाउनलोड करनी है उसका नाम आपको हैमर के नाम से देखने को मिल जाता है एंड इसको आपको कस्टमाइज करने के लिए बेसिकली कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है एंड लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको इसका टिक लगा के अप्लाई कर देना है एंड ये थीम कंप्लीट अप्लाई हो जाएगी। अब बारी आती है इस क्लॉक विजिट को चेंज करने की। तो ये वाली क्लॉक विजिट मैंने महाकाल एडिशन में भी यूज करी थी एंड यहाँ पे भी मैंने इसको यूज कर लिया, क्योंकि यहाँ पे जो वॉलपेपर देखने को मिलता है इसके अकॉर्डिंग यार लुक काफी कमाल का देखने को मिल जाता है। तो इस क्लॉक विजिट को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल ये वाला नेम सर्च करना है एंड डाउनलोड करके अप्लाई कर लेना है। आपके सामने एक क्लॉक विजिट ओपन हो जाएगी, उसके बाद आप यहाँ पे ऐड कर लेना एंड कंप्लीट आपके सामने डिजाइन चेंज देखने को मिल जाएगी। एंड इस सेटअप को आपको डार्क मोड में इनेबल करना है। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो, अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन को दबा दो ताकि आप ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिस ना कर पाओ। एंड गाइस थ्री के सब्सक्राइबर यार जल्दी कंप्लीट करवा दो।